उन सब में सफाया बीजेपी होगा और जनता इंतजार कर रही है चुनाव का। अगर अभी लोकसभा का चुनाव हो जाए तो उसमें भी सफाया हो जाएगा। इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी और इस यहाँ सुपड़ा साफ होगा।
नमस्कार, बिहार तक देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अनिकेत कुमार। देखिए, जम्मू कश्मीर और हरियाणा में जो चुनाव के बाद एग्जिट पोल सामने आए, उस एग्जिट पोल में बीजेपी की स्थिति खस्ती नजर आ रही है। इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए RJD के फायर ब्रांड विधायक Bhai Virendra हैं, हम इनसे बातचीत करेंगे। जिस तरीके से लोकसभा के चुनाव हुए, बीजेपी की सीटें घटी, जम्मू कश्मीर में चुनाव हुए, हरियाणा में चुनाव हुए, एग्जिट पोल जो बता रहे हैं उसमें बीजेपी की सीटें जो है वो काफी कम आ रही हैं, क्या कहेंगे इस पर आप?
देखिए, पूरे दो राज्यों में चुनाव हो रहे हैं, चुनाव हो गए, कल रिजल्ट आना है और वहां पहले से ही तय था कि इंडिया गठबंधन की ही सरकार बनेगी और बीजेपी वाले हाथ पैर मार रहे थे, लेकिन जनता समझ चुकी है और जिन राज्यों में आने वाले दिनों में चुनाव आने वाले हैं उन राज्यों में भी बीजेपी सफाया होने जा रही है। इसलिए कि बीजेपी ने देश को लूटा है, देश की जनता को लूटने का, ठगने का काम किया है, इसलिए जनता सजग हो गई है। और चाहे वो जम्मू कश्मीर का मामला हो या फिर हरियाणा का मामला हो, चाहे जिन राज्यों में आने वाले दिनों में चुनाव है, चाहे महाराष्ट्र हो चाहे वो झारखंड हो, उन सब में सफाया बीजेपी होगा और जनता इंतजार कर रही है चुनाव का। अगर अभी लोकसभा का चुनाव हो जाए तो उसमें भी सफाया हो जाएगा।
अगर अभी दोबारा लोकसभा का चुनाव हो जाए तो
और चुनाव तुरंत सफाया हो जाएगा, एकदम सफाया हो जाएगा।
सफाया हो जाएगा, अच्छा
देश की जनता समझ गई है कि ये नफरत फैला फैलाने वाली पार्टी है और देश को तोड़ना जानती है। देश के उन गद्दारों के साथ इन्होंने काम किया है जिसने देश पर राज करने का काम किया था अंग्रेजों ने, उसके साथ मिलकर देश के के साथ गद्दारी किया है।
Bhai Virendra जी, आपने कहा कि लोकसभा के भी अगर चुनाव होते हैं तो बीजेपी का सफाया हो जाएगा। लोकसभा के चुनाव में तो खैर अभी चार साल से पांच साल का वक्त है, लेकिन आपने एक बात और कही कि अभी जिन राज्यों में चुनाव होंगे वहां भी बीजेपी सफाया होगी।
मैं कह रहा हूं कि जहां कहीं भी चुनाव होगा सफाया होना तय है। देश की जनता इनको पहचान चुकी है कि देश को लूटने और बेचने वाले लोग हैं। ये सौदागर है।
आज से आज से ठीक एक साल बाद अगर हम आपस में बात कर रहे होंगे तो उस वक्त बिहार में चुनावी एरा चल रहा होगा, तो बिहार के चुनाव में बीजेपी का क्या स्थिति होने वाला है?
एकदम यहाँ इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी और इस यहाँ सुपड़ा साफ होगा।
कितनी सीटें इंडिया गठबंधन जीत जाएगी इस बार?
मैंने कहा सरकार बनेगी, अब जितनी सरकार बनाने में लगे उससे ज्यादा ही आएगी। अब हम आंकड़ा नहीं बताएंगे, बताएंगे समय आने का तब।
चलिए, बड़ा दावा किया गया है RJD के विधायक Bhai Virendra की तरफ से। उन्होंने कहा है कि अभी अगर देश में लोकसभा के चुनाव हो जाएं तो बीजेपी का सफाया हो जाएगा। साथ ही साथ जिन राज्यों में चुनाव होने हैं उन राज्यों में बीजेपी की स्थिति और भी ज्यादा खराब होने वाली है। बिहार में इंडिया गठबंधन की सरकार बनने वाली है। अनिकेत कुमार, बिहार तक, पटना।